नमस्कार दोस्तों स्वागत करती हूँ आप सभी का एक्जाम अचीमेंट में ये वीडियो में लेकर आई हूँ फिजिकल एजुकेशन वाले स्टूडेंट्स के लिए दोस्तों आप इस वीडियो में देखेंगे इंपोर्टेंट नोट्स आपके चेप्टर नमबर फोर पर जो है विशेस आवशक्ता वाले बच्चे दिव्यांगों के लिए सारी रिक्षिक्षा एवं खेल गूद तो सबसे पहले बात हो रही है कि अच्छमता क्या है अच्छमता किसे कहते हैं तो अच्छमता अर्थात च्छमता की कमी अच्छमता कातात पर यह किसी व्यक्ति की शारीरिक, मानसिक, बौधिक, विकासात्मक, संग्यानात्मक, समवेदी या फिर इन में से किसी भी प्रकार की समस्या से है जो व्यक्ति की कार्य शम्ता को बाधित करती है या रोक देती है आच्छम्ता जन्मजात वे किसी दुरघटना के कारण हो सकती है यह व्यक्ति के जीवन काल में कभी भी हो सकती है विश्वसास्ते संगठन के अनुशार आच्छम्ता वहे अवस्था होती है जिसमें व्यक्ति के कार्रे करने की शम्ता कम हो जाती है अशम्ता के प्रकार कौन कौन से होते हैं तो एक होता है सारी रिक अशम्ता मतलब इस स्थिती में पीडित व्यक्ति किसी शारी रिक्षती के कारण अपनी दैनिक किर्याएं करने में असमर्थ हो जाता है जैसे कि अंधापन या फिर आंशिक अध्यापन या फिर आस्थितिक प्लासी या फिर सुनने में परिशानी सग्यानात्म कशंता दूसरा पॉइंट है सग्यानात्म कशंता क्या होता है इस इस्थिती में पीडित व्यक्ति किसी शती के कारण अपनी दैनिक जीवन से जुड़ी मानसिक किरियाओं को करने में असमर्थ रहता है जैसे की पढ़ने में परेशानी, गिंती करने में परेशानी, शब्दों कोया अर्थ समझने में परेशानी सामा निता इस अश्हमता का संबंद शरीर किरियात्मक पक्ष से संबंदित होता है तीसरा है आपका बौधिक अश्हमता इस स्थिती में पीडित व्यक्ति किसी शती के कारण न केवल दैनिक जीवन से जुड़ी मानसिक किरियाएं कर पाता है अपितु अनुकूल वहवार संबंदि किरियाएं भी नहीं कर पाता मानसिक कारण क्या होता है सबसे पहले जान लेते हैं पढ़ना, तर्क देना या फिर चीजों को समझना मानसिक कारण कहलाते हैं जानिकी मन के द्वारा या बुद्धी के द्वारा किये जाने वाले कार्या अनुकूल वहवार क्या होता है सामाजिक कोशल और व्यचारिक कोशल का संग्र है अनुकूल वहवार कहलाता है अश्हमताओं के क्या कारण है सबसे पहला संक्रामक रोग वन्शानुगत अश्हमता हो सकती है मालसिक स्वास्थे समस्याएं हो सकती है गलत ठीका करण हो सकता है यहाँ पर यह ठीका करण नहीं ठीका करण अत्वा गलत दवा का इस्तेमाल हो सकता है खुपोशन एक रीजन हो सकता है युद जो की नहीं होता युद्ध से यहां पे मतलब वो तलवार घोड़े वाला युद्ध नहीं है युद्ध मतलब आपस में भी हम छोटी मोटी लड़ाई करके भी अपने शरीर में अच्छमता विक्सित कर सकते हैं इसलिए हमें लड़ाई जग्रों से दूर रहना चाहिए अंतहश्रावी ग्रंथी में रुकावट, बीमारी, जहर, नाभी के दुरगटना, नशीले पदार्थों का तता हानिकारक तत्वों का इस्तेमाल, स्वास्थ सेवाओं की कमी, हानिकारक व्य प्रदूशित वातावरण में काम करना जैसे कि हम अधिकतर देखते हैं कि भरतपुर, राजिस्थान के भरतपुर जैसे एरिया में जहां पे पत्थरों पर संग्मर्मर पर बहुत ज़्यादा काम होता है तो उसके दुए से भी बहुत ज़्यादा बिमारिया शरीर में विक्षित हो जाती हैं तो विभिन प्रकार की अशम्ताओं का कारण आंवानसिक होता है यदि परिवार में किसी को है तो फिर वो उसके परिवार में आने वाले बच्चों को हो सकती है इसको बोलते हैं आनुवानसिक कारण ये मिल जाता है अपने माता-पिता से या दादा-दादी से मानसिक स्वास्ते समस्याइं क्या होती है तो विभिन, अशंता, डिप्रेशन वे वाई-पोलर विकार जैसी बिमारियों का कारण होती है आम तोर पर देखा गया है कि मानसिक स्वास्ते समस्याओं के कारणों का पता लगाना पहिलाज करना मुश्किल हो जाता है जिसके कारण बहुत सी अशंताएं व्यक्ति में विक्सित हो जाती है कोई भी दुरगटना अशंता को विक्सित करने का एक प्रमुख कारण है आज की भागती दोड़ती जिन्दिगी में कब और कहां किसके साथ दुरघटना हो जा इसके बारे में कुछ कहां नहीं जा सकता है और इनी दुरघटनाओं के कारण फ्यक्ति में अशमता आ जाती है Next है कुपोशन हमारे देश में अशमता का एक बहुत ही बड़ा कारण कुपोशन हो सकता है क्योंकि भारत के बहुत से छेत्र ऐसे हैं जहां पर उनको हेल्दी खाना नहीं मिल पाता जिससे वो शारिविक और मांसिक रूप से कमजोर हो जातने है जैसे की कैलशियम की कमी हड्यों में कमजोरी ले आती है आयोडियन की कमी शरीर की व्रद्धी और विकास को रोग देती है विटामिन A की कमी से बच्चों में अंधापन आ सकता है और विटामिन B की कमी से उसकी इस्मरण शक्ती कम हो सकती है अथवा लकवा भी हो सकता है नेक्स्ट है बिमारी यदि किसी व्यक्ति को कैंसर, हिर्द्यगात, मदु में जैसी भयंकर बिमारियां बहुत लंबे समय से हैं तो वह किसी भी रूप में अशमता का सिकार हो सकता है जैसे कि कमर दर्द का आर्थोराइट्स का कंकाल संबंधी विकार आदिका नेक्स्ट, सिक्षा में कमी शिक्षा की कमी भी अशमता गम महत्वपून कारण है आमतोर पर देखा गया है कि मजदूर पढ़े लिखे नहीं होते जिसकी वज़ा से वह किसी भी रोग में बिना किसी डॉक्टरी सलहा के कोई भी दवा ले लेते हैं जिसके कारण किसी भी तरह की शारिरिक वेमानसिक अशमता बढ़ सकती है नेक्स्ट है गरीबी गरीबी अशमता का एक बहुत ही बड़ा कारण माना गया है आमतोर पर देखा गया है कि गरीब वेक्तियों में अशमता होने का खत्रा और अधिक हो जाता है क्यूνकि या तो वो ऐसी जगहों पर काम करते हैं जहां पर साफ सफाई नहीं होती वहां पर माहूल काम करने लाइक नहीं होता जो खिमों से भरा होता है और फिर उसके बाद पैसे की कमी के अभाव में वो सभी तरह का पोशन युक्त भोजन नहीं कर पाते Next, सिक्षा साफ पीने का पानी एवं आवर्शक पोशक्तत वो उनकी पोँच में नहीं होते दूसरे शब्दों में कह सकते हैं इन सभी मूलभूता वशक्ताओं के अभाव के कारण उनके अंदर अशमता आ जाती है कई बार ऐसे परिवारों में जन्म लेने वाले बच्चे जन्म से ही किसी अशमता से ग्रसित होते हैं ऐसा इस कारण वस होता है क्योंकि गर्भवस्ता के दोरान मा को पूरी तरह से पोशक्तत्मों की प्राप्ति नहीं हो पाती है संक्रामक बिमारियां संक्रामक बिमारियां भी अशमता का एक कारण हो सकती है वाइरस बेक्टीरिया आदी भी शारिरिक अशमता का कारण बन सकता है यदि एक बच्चा किसी संक्रामक बिमारी से ग्रसित हो जाता है तो उसकी रोग प्रतिरोधक शमता में कमी आ जाती है यदि बच्चे का बली भाती ध्यान ना रखा जाए तो उन्हें किसी तरह की संक्रामक बिमारी का खत्रा बढ़ जाता है जैसे पोलियों की दवा उचित समय पर ना पिलाने से पोलियों होने की संभावना बढ़ जाती है नशीले पदार्थों का सेवन इन नशीले पदार्थों का सेवन करते करते व्यक्ति इस नश्रे के जाल में फस जाता है इसका आधी हो जाता है जो कि उसको नुकसान देता है शारीरिक और मानसिक तोर पर और अश्मता को भी विक्सित करने का एक बड़ा कारण हो अंतह श्रावी ग्रंथी रुकावट अंतह श्रावी ग्रंथी में रुकावट होने से अश्मता होने की संभावना बढ़ जाती है इन रुकावटों के कारण बच्चों को कई तरह की शारीरिक और मानसिक कमी आ सकती है स्वास्ते पर ध्यान ना देना ये भी एक कारण है अशमता विक्सित करने का तो कई तरह की अशमताओं से छुटकारा सही समय पर देखरे करके पाया जा सकता है आमतोर पर पूर्ण रूप स्वास्ते सुविधाएं उपलब्ध ना होने के कारण या गर्भवस्ता के दोरान बहतर सुविधाएं खान पानुपलब्ध ना होकाने के कारण जन्म जाथी बच्चे में शारिरिक और मानसिक अशमता आ जाती है इन छेत्रों के विशेशक्यों द्वारा कुछ हापात काल को हैंडल किया जा सकता है और अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा कई बार जनम से होने वाली शारिरिक अशमताओं को रोग पाना भी सफल हो सकता है आम तोर पर वे लोग जो आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं जिनकी आवासिय इस्तिती काफी खराब होती है आवासिय मतलब रहने रहन सहन की इस्तिती उन्हें पून रूप से अच्छी स्वास्थे सुविधाएं उपलब नहीं हो पाती जिसके कारण जनम जाथी बच्चों में सारिरिक और मानशिक अच्छमता हो जाती है या फिर होने की संभावना बढ़ जाती है ना भी क्या दुरगटना जैसा की 1979 से लेकर 1986 में अमेरिका तथा युक्रेन में हुआ ना भी क्या दुरगटना के कारण कई लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ा 1945 में दीतिय विश्वियुद के दौरान जापान में USA द्वारा प्रमाणू बम किराया गया था इस तरह के हमले को जहलने वाले स्थानों पर आज भी इन प्रमाणू हमलों से निकलने वाली हानिकारक किरने जिनको हम रेडियेशन बोलते हैं इनका असर देखने के लिए मिलता है वर्तमान में भी ऐसे स्थानों पर जनम लेने वाले बच्चों में सग्यानात्मक विकार जैसे की डाउन सेंड्रोम होने की संभावना अधिक रहती है इस स्थानों पर जनम लेने वाले बच्चे किसी न किसी प्रकार की शारिरिक और मांशिक अशमताओं से ग्रसित होते हैं इस तरह के पदार्थों में टॉक्सिक जैसे लेड या फिर पारा आधिप आया जाता है हानी का रकर सायनों पेस्टी साइट्स के इस्तिमाल से विक्ती में अशमता एवं शिशु में जनम जात विकार होने की संभावना अधिक हो जाती है इसी कारण वज कुछ टॉक्सिक से मनुष्य के मस्तिशक को खत्रा होता है इनसे विक्ती का दिवमाग पून रूप से छतिग्रस्ट हो सकता है जिससे की अशमता आ जाती है नेक्स्ट है वातावरण तेजी से बदलते परियावरण, प्रदूशन तथा मिलावट के कारण लोग कुपोशन का सिकार हो रहे है बच्चों तथा गर्वती महिलाओं में कुपोशन की समस्या भी कई प्रकार की अशमताओं का कारण बन रही है नेक्स्ट है जीवन शेली आधुनिक जीवन शेली, खान पान की बदलती आदतें, मोटापा, शारिरिक्ष्रम का आभाव भी समरत्य परिवारों में विभिन प्रकार की अशमताओं का कारण बन रहा है प्रसव के दोरान होने वाली लापरवाही कई बार प्रसव के समय हुई किसी भी प्रकार की समस्य की कारण गर्वती महिला या नवजात सिशु में अशमता उत्पन हो जाती है विकार क्या है? या फिर विकार की अबधारना विकार को आमतोर पर मानसिक विकार से जोड़ दिया जाता है विकार व्यक्ति के प्रदर्शन विद्यनिक दिन चर्या में काम करने की शमता को वाधित करता है कोई भी विकार शुरुआत में साधर अर समझ जैसा प्रतीत होता है लेकिन धीरे धीरे इसके परिणाम घातक होने लगते हैं विकार का कोई समय नहीं होता, ये व्यक्ति को कभी भी प्रभावित कर सकता है, यदि विकार का सही समय पर पता नहीं चलता, तो वो आगे चलकर अच्हमता में भी बदल जाता है, अब बात कर लेते हैं विकारों के प्रकार की, तो A, ADHD यानि की Attention Defect Hyperactivity Disorder Second है B, SPD, Sensory Processing Disorder C है ASD, Austin Spectrum Disorder OCD, Oppositional Defect Disorder E, ODD, Obasive Compulsive Disorder तो ये 5 हैं, अब इनको हम बारी-बारी से देख लेते हैं हिंदी में बोला जाता है ADHD को अफधान, निून्ता, अतिकिरिया, विकार ADHD से पीडित व्यक्ति अतियदिक सक्रिया हो जाता है तथा उसके लिए अपने आवेक को नियंत्रित करना मुश्किल हो जाता है और ADHD, अवधान, निून्ता, अतिकिरिया, विकार के क्या लक्षण हो सकते है एक आगरता की कमी हो जाती है उसमें असंगठित हो जाता है, आज़ानी से विचलित हो जाता है, लापरवा हो जाता है गलतियां जादा करने लगता है एक जगा पर टिकर बैठ नहीं सकता, बिना सोचे समझे कार्य करता है अपनी भावनाओं को नियंतरित करने की कोशिश करता है आत्म केंदरित याने की सेलफेस वहवार करता है दिवास्व अपन देखने लगता है, दैनिक किरिया भूल जाता है ये सारे हो सकते हैं, सिंटर्म्स कारण क्या है इसका? पदार्तों का हानिकारक सेवन आनुवांशिक भी ये विमारी आ सकती है बच्चे में मस्तिश्क की चोट के कारण ऐसा हो सकता है या मस्तिश्क की कारशमता या बनावट में कमी हो सकती है खराप भोजन या पोस्टिक भोजन का ना मिलना, कुपोशन, समय से पूर्व जन्म लेना, मस्तिश्क के रोग, जनम के समय वजन की कमी, पारिवारिक अनुशाशन की कमी, या फिर शरीर की कोई किरियात्मक समस्या इस विकार का कारण हो सकती है दूसरा विकार है SPD, यानि की समवेदिंग, प्रसंसकरण, विकार, इस विकार में तंत्र का तंत्र की कारशमता में आई कमी के कारण, तंत्र का तंत्र, इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त ही सूचना को प्राप्त करने में या तो अशमर्थ हो जाता है, अत्वा इन सूचन को प्राप्त करने में मुश्किल आने लगती है इसके लक्षण हो सकते हैं सबसे पहला व्यभारिक लक्षण के अगर बात करें तो आवाज के प्रती अत्यदिक सम्विधनशील सुगंद के प्रती अत्यदिक सम्विधनशील रचनात्मक खेलों में शामिलना होना अकेले रहन दूसरा सारिरिक लक्षणों में आ सकते हैं खराब आसन, खराब संतुलन, खराब मासपेशे नियंतरन, धीमी मासपेशे व्रदी, नींद ना आना, नींद कम आना, शरीर के किसी हिस्से में अतेदिक कमपन होना, खराब तालमेल रहना, असंतुलन, ये सारे शारिरिक कारण हो सकते हैं अब है मांसिक या मनोवय ग्यानिक लक्षन तो समाज से अलग रहना, अवसाध यानिकी डिप्रेशन में रहना आक्रमक्ता मतब गुसेल होना, बहुत ज़्यादा चिंता करना भीड से डर लगना, अचानक किसी भी चीज को छूने से डरना ये सारे इस विकार के कारण हो सकते हैं और ये होता किस कारण से है, तो सबसे पहले वनसानुगत हो सकता है ये असमान्य मश्तिश्क हो सकता है, तंत्री का तंत्र संबंधी विकार ही है तो तंत्री का तंत्र से संबंधित हो सकता है, गर्दन के उपरी भाग तथा ब्रेन इस्ट्रेम संबंधित चोट से हो सकता है, वाता भोजन के तत्वों से अलर्जी यानि की सही से भोजन ना लेने के कारण हो सकता है, मादक यानि की नशीले पदार्थों का सेवन करने से हो स Autism spectrum विकार इंग्लिश में बूला जाएगा इसको इसके बारे में देख लेते हैं यहें एक तंत्री का तंत्र तथा विकास से सम्बंदित विकार है इस विकार में पीडित विक्ती किसी स्वब्द या किसी वाक्य को बार बार दोहराता रहता है सामाजिक संपर्क करने में कठनाई लोगों के बीच में उठने बैठने में हिचकने लगता है AST के क्या लक्षन है तो बाचीत करने में समस्या भासा से संबंदित समस्या आगों से संपर्क इस्थापित करने से बचना सामाजिक किरियाओं में भाग ना लेना बार-बार दोहराने वाली किरियाओं में व्यस्त रहना किसी भी वस्तु को बार-बार चूना स्वाद आवाज गंध के प्रती अत्यदिक संविधन शील होना सामाजिक संपर्क इस्थापित करने से बचना ये सारे के सारे इसे लक्षन हो सकते हैं अभी इसके क्या कारण हो सकते हैं तो अनुवान शिक कारण, गर्ब के समय कुपोशन का शिकार होना, वातवरन संबंधी कारण, मस्तिश्क का पूर्ण रूप से विक्सित ना होना ये सबी इसके कारण है नेक्स्ट विकार है OCD, जिसकी फॉलफॉर्म होगी मनोग्रसित बाध्धता विकार ये क्या होता है? तो इस विकार में पीडित व्यक्ति अपने से संबंधित वस्तुओं को बार-बार जाजता रहता है दैनिक जीवन से जोड़ी कुछ किरियाओं को बार-बार दोराता रहता है बार-बार जैसे हाथ दोना, बार-बार बाल बनाना, बार-बार कपड़े बदलना, इस तरह की कुछ लक्षन इसको देख लेते हैं तो जुनूनी विचार गंदा होने का डर, जरुरत से ज़्यादा धार्मिक कारियों पर ध्यान के इंद्रित करना चीजों को खोने का डर होना, वहमी होना और इसके बाध्यकारी वहवार क्या है? चीजों की दोरी जाज करना अपने प्यारों की कुशलता के बारे में बार-बार जांचते रहना, पूछते रहना, शब्दों को बार-बार धोराना धोने विसाफ करने की किरिया पर अत्यधिक समय वितीत करना चीजों को विवस्थित करते रहना आत्यादिक प्रात्ना करना घर में खराब समान को खट्टे करके रखना OCD के क्या कारण है? आजकल OCD बहुत ज़्यादा प्रचलन में है दोस्तों बहुत सारे सेलेब्रेटी भी हैं तक की OCD का विकार सिग्रसित है जैविक तत्व नियूरो ट्रांस्मीटर के स्तर में कमी आ जाती है मस्तिश्क के मारगों में रुकावड आ जाती है आनुवा अन्शिक तत्वों से भी ऐसा होता है जो बच्चों में मम्नी पपसे आ जाते हैं संकर्मन के कारण भी ऐसा हो जाता है वातावरण संबंदी ततु भी हो जाता है प्रियावरण में भी तनाव आ जाता है नेक्स्ट है ODD विरुध अवग्याकारी विकार यह विक्टनकारी विवार विकार के नाम से भी जाना जाता है इस विकार में पीरेटिव विक्ति अपने चारों और की चीजों को बाधित करता रहता है जिन में बच्चे, मम, स्परशी, क्रोधी और विवादी वहवार या नकार अत्मक सोच वाले हो जाते हैं यह है एक मानसिक वे विक्टन कारी विकार है इसके क्या लक्षन है? सज्ञान आत्मक क्या होगा? ध्यान के इंद्रित करने में मुश्किल आएगी इसको पोलने से पहले नहीं सोचेगा ज्यादतर अहताश रहेगा तनाव ग्रस्त रहेगा मनुविज्यानिक क्या कारण है? दोस्त नहीं बनेंगे जल्दी से जुझला हट रहेगी आत्मसम्मान की कमी होगी कॉन्फिडेंस नहीं होगा अपनी मर्जी से काम को करेगा और इसके क्या कारण है? तो सबसे पहला तो अनुवांसिक कारण ही है यानि की मम्मी पापा से आ सकता है जैविक कारण में यानि की मस्तिश्क में चोट लगी हो सकती है नियूरो टांस्मिटर का समान रूप से काम करना इसका एक रीजन हो सकता है जहरीले पदार्थ का सेवन कुपोशन हो सकता है सामाजिक कारण यानि की अनुशाशन हींता से भी यसे उद्धंडी बच्चे हो जाते है धन की कमी हिनसात्मक वातावरण इन चीजों को प्रेरित करता है वातावरण सम्बंदी कारण यानि की पारिवारिक जीवन का ठीक ठाक ना चलना ये भी एक कारण हो सकता है अब दोस्तों जान लेते हैं विकार की प्रक्रती कैसी होती है तो सामाजिक विचारों को आदान प्रदान करने की शम्ता में कमी आने लगती है भाशा तथा विचारों को प्रस्तुत करने के कोशर विकास में कमी हो जाती है विकार का संबंद तंत्री का तंत्र से होता है एक मनोविज्या ने किया व्यावारिक समस्या विकार होती है विकार में गतिविध्यों को पून रूप से नहीं कर पा सकते अधिकतर विकार सदेव नहीं रहते सही समय में उपचार कराने से ठीक भी हो जाते है विकार बच्चों में जन्म से भी हो सकते है अब है अच्छमता सिस्ट अचार का क्या आर्थ है सिस्ट अचार का आर्थ होता है सिस्ट पूर आचरण तथा वैवार जिसे समाज के द्वारा स्विकार किया जाए और समाज किसे स्विकार करता है जो सही होता है गलत चीज़ को समाज के दौरा सुविकार नहीं किया जाता किसी भी प्रकार की अशक्षम व्यक्ती को सामन्य व्यक्ती से सम्बंध इस्थापित करने में अच्छा लगे एक बार दुबारा देख लेते हैं अशमता स्थापित करने में अच्छा लगे इसका मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति अशमता से पीडित है तो उसके साथ एक सिस्ट चार पूर्ण रूप से वहवार किया जाए जिससे की अशमता युक्त व्यक्ति को भी बात करने में अच्छा लगे कहलाता है अशमता सिस्ट चार असम्ता सिस्ट अचार के सिध्धान्त क्या होते हैं ये वे सिध्धान्त हैं जिनका हमें तब ध्यान रखना चाहिए जब हम किसी असक्षम व्यक्ति के संपर्क में आते हैं हमें उससे बात करते हुए उचित शब्दों का चेयन करना चाहिए दिव्यांग शब्द से अथवा व्यक्ति अशम्ता के साथ शब्दों का प्रियोग करना चाहिए सहायक की सहायता के बिना दिव्यांग व्यक्ति से बातचीत करनी चाहिए उससे हाथ मिलाना चाहिए ध्यान पूर्वक उसके संपर्क में आना चाहिए अपनी पहचान तथा साथ में आए दूसरों लोगों की पहचान से भी दिव्यांग व्यक्ती को अवगत कराना चाहिए, दिव्यांग व्यक्ती को ठीक उसी प्रकार संबोधित किया जाना चाहिए, जैसे दूसरे सिस्ट अचारी लोग करते हैं. जब तक आपके द्वारा दी जाने वाली सहायता को असक्षम व्यक्ति स्वीकार ना कर ले तब तक उसके उत्तर की प्रतिक्षा करनी चाहिए वील चेहर पर बैठे हुए व्यक्ति की पीठ, कंधे, आती पर दया दिखा कर थप थपाना बिल्कुल नहीं चाहिए वील चेहर पर जुकना नहीं चाहिए इसके अतिरिक्त हमें अपने वहवार और शब्दों से भी उसका आचरण या सुस्ट्रजार निभाना चाहिए तो दोस्तों ये था हमारा चेप्टर अशमता पर आधारित आशा करती हूँ आपको समझाया होगा इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले जिससे की इस तरह की और वीडियो की जानकारी आपको समय पर मिलती रहे वीडियो को लास तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद